अज़ेक्सिट एक बीज होता है जिसे हम हिंदी में अलसी कहते हैं फ्लेक्सिट या अलसी एक सूपर फूड है यानि इसके बहुत सारे फायदे हैं अलसी का सेवन वजन घटाने, कोलेस्टरोल कम करने, बलड शुगर कंट्रोल करने जैसी कई बिमारियों और समस्या और सामानिस वास्ते के लिए बहुत लाबकरी है तो आई ये जानते हैं ये किन परेशानियों में काम आता है अलसी के पीश से मोटा पा कम होता है, अलसी में डाइटरी फाइबर भरपूर मातरा में पाया जाता है इस वज़े से अलसी खाने पर जल्दी भूख नहीं लगती है अलसी का फाइबर पेट के लिए लाफदैक बेक्टिरिया को बड़ावा देता है जिससे मेटाबोलिस्म उपाब जाय की दर तेज होती है, जिससे ज्यादा केलोरी बन होती है ये फाइबर मल का निकास भी आसान करता है, जिससे कबज नहीं होता अलसी के अन्य प्राकर्तिक स्तुरोतों की तुल्ला में 800 गुना अथिक लिगेंस होते हैं लिगेंस एंटी ओक्सिडेंट की तरह काम करते हैं और शरीर में हानिकारक फ्री ओक्सिजन रेडिकल्स को खत्म करते हैं Free Radicals Metabolic Rate धेमा करके बजन बढ़ाते हैं और शरीर फूल जाता है LC के बीच Free Radicals नस्ट करके मोटा पे से मुक्ति दिलाते हैं LC के बीच में Protein, Iron, Zinc, Potassium, Phosphorus, Vitamin B Complex, Calcium, Vitamin C, Vitamin E, Magnesium, Magnes, Copper, Zinc, Selenium, Fiber, Carotin तत्व पाए जाते हैं Omega 3 Fatty Acid हमारे शरीर को स्वस्त रखने में सायक होते हैं यह सबसे अधिक मातरा में समुद्री मचलियों से प्राप्त होता है लेकिन शाकाहरी लोग LC का 7 करके इसका लाब उठा सकते हैं LC का 7 बालों की जड़ों से लेकर सिरों तक को पोशन देता है इससे बाल लंबे और मजबूरत होते हैं इसलिए कम तूटते जड़ते हैं नई निकलने वाले बाल भी स्वस्त और सुन्दर होते हैं ओमेगा 3 फेटी एसिड सर की स्किन को भी सूखने से बचाते हैं जिससे डेंडरफ यानी रूसी की समस्या भी दूर होती है इसकिन के लिए भी लाजवाब है ये बढ़ती उमरिक के लिए भी असरकारक है जैसे जूरियां, महीन रेखाओं को दूर करता है ये तवचा के कील मुहासो को दूर करके इसकिन को नई चमक देता है तवचा का कसाओ बनाये रखता है ये इसकिन समस्या, एक्जिमा, पिसोरीस के उप्चार में भी कारगार माना गया है अलसी खाने से घाओ भी जल्दी भरता है औरतों के होर्मोनल्स बैलेंस के लिए भी बहुत सायक होता है जिन औरतों का पीरियड अनियमित होता है और पीरियड के दोरान तेज़ दर्द होता है उन्हें प्रति दिन अलसी खाना चाहिए अलसी इस्त्रियों के प्रजनन अंकों को स्वस्त रखता है जिससे पीरिड नियमित होता है गर्वती इस्त्रियां और स्तन पान कराने वाली माताओं को अलसी का सेवन संतुलित मातरा में करना चाहिए अलसी इस्तन पान के दोरान दूद ना आने के समस्या को दूर करता है अल्सी खाने से पुरुष की कई सेक्स समस्या जैसे सेक्स में रूची न होना, जल्दी उत्तेजित होना, सेक्स के दोरान नर्वसनेस, शारिरिक दुलबलता, रग्त संचार से जोड़ी दिक्कतों से निजात मिलता है बढ़ती हुई उम्र के पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर, प्लड कैंसर होने का खत्रा होता है, अल्सी का सेवन करके इन कैंसर के आशंका से बचा जा सकता है अल्सी से मिलने वाला ओमेगा 3 फेटी एसिट, तत्व नेतर विकार, आखों में सुखापन के उपचार में प्रभावी है हिदय की धमनियों में कोलिस्ट्रॉल के जमने से हिदय रोग की सम्भावना बढ़ जाती है इसलिए अल्सी कोलिस्ट्रॉल कम करकि हिदय रोग होने के खत्रे को भी कम करता है अमेरिकी वेग्यानिकों के एक शोद में पता चलता है कि ये LC में जो polyunsaturated fatty acid होता है वो विशेश रूप से breast cancer, prostate और colon cancer से बचाओ करता है LC blood pressure नियंतरत करने, hypertension के रोग्यों के लिए blood sugar control में अत्यांत लाबदायक है Type 1 और Type 2 diabetes रोग्यों के लिए LC diabetes रोकने के मामले में कारगार पाया गया है LC किडने समबंदिस समस्याओं में भी लाबकारी है LC से अनवशक थकान, तमजोरी, सुच्च्टी, सूजन भी दूर होती है अब बात करें इसके 7 की तो इसे एक एक कैपसूल सुबह शाम लेना चाहिए बात करें इसके प्राइस की तो यह 208 रुपे की MRP में 60 कैपसूल में उपलब्द होता है अगर आपको यह एक एक कैपसूल ऊडर करना है तो description में दिये हुए link पर click करके आप order कर सकते हैं या हमें whatsapp पर message करके भी order कर सकते हैं आशाय आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और हमारी यूटिब चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए, धन्यवाद.